नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 24 व 25 फरवरी को बारिश। Jharkhand के उत्तर पूर्वी, मध्य एवं दक्षिण भागों में आज सोमवार को कहीं कहीं गरज के साथ हल्के दर्ज की बारिश हो सकती है। अगले दो से तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट हो सकती है। इसके बाद अगले तीन दिन न्यूनतम तापमान में धीरे धीरे तीन से चार डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी भी हो सकती है। 24 व 25 फरवरी को राज्य में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। 24 फरवरी को वज्रपात की भी आशंका है, इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया। ठंड से राहत मिलने लगी है। सुबह और शाम छोड़ दे तो दिन के धूप में तीखापन आने लगा है। इस कारण राज्य के कई जिलों का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला गया है। जेएमएम को दोहरा झटका, अमित महतो और उनकी पत्नी ने पार्टी से दिया इस्तीफा। Jharkhand के दो जेएमएम पूर्व विधायक अमित महतो और उनकी पत्नी सीमा देवी ने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। दोनों ने पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन को पत्र लिखकर पार्टी के प्राथमिक सदस्य से इस्तीफा दिया। सिल्ली से पूर्व विधायक अमित महतो ने अब तक खतियान आधारित स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति परिभाषित नहीं किए जाने एवं भाषाई अतिक्रमण पर विराम नहीं लगने से आहत होकर पार्टी से इस्तीफा दिया। बता दें, वर्ष 2014 में सिल्ली विधानसभा सीट से विधायक बने थे। वहीं उनकी पत्नी सीमा देवी 2018 के उपचुनाव में विधायक बनी थी। सिल्ली से जेएमएम के पूर्व विधायक अमित महतो ने खतियान आधारित स्थानीय एवं नियोजन नीति समेत अन्य मांगों को लेकर गत 20 जनवरी 2022 को सीएम hemant Soren को अल्टीमेटम भी दिया था। Jharkhand के दिव्यांग छात्रों को अगले साल से जैक की मैट्रिक परीक्षा में नहीं लगेगा शुल्क। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक दिव्यांग छात्रों के लिए शिक्षा और इसके माध्यमों को सुविधाजनक बनाने के प्रयास में जुटा हुआ है। दिव्यांगता के लिए नियम उदार किए गए हैं। अगले सत्र से दसवीं के दिव्यांग बच्चों का परीक्षा शुल्क नहीं लिया जाएगा। वहीं ऐसे ही बयालीस बिंदुओं को चिन्हित कर उन्हें सुविधाएँ प्रदान की जाएंगी। उक्त बातें जैक के सचिव महीप कुमार सिंह ने प्राचार्यों के साथ परिचर्चा के दौरान कही। Ranchi स्मार्ट सिटी में मंत्रियों के बंगले के लिए मिला ठेकेदार। Ranchi स्मार्ट सिटी में मंत्रियों का बंगला बनने के लिए ठेकेदार मिल गया है। हैदराबाद की केएमबी कंस्ट्रक्शन मंत्रियों का बंगला बनाने के साथ समूचे परिसर का विकास करेगी। निर्माण कार्य की लागत उनहत्तर पॉइंट नौ जीरो करोड़ रुपए होगी। कार्य पूरा करने के लिए 24 महीने का समय तय किया गया है। स्मार्ट सिटी में मंत्रियों के बंगले का डिजाइन दिल्ली के परामर्शी कंपनी मॉस एंड वायस ने तैयार किया है। पिछली बार सिंगल टेंडर होने की वजह से उसे रद्द कर बंगलों के निर्माण के लिए री टेंडर किया गया था। जुड़को ने टेंडर खोलते हुए केएमबी कंस्ट्रक्शन को एल वन घोषित कर दिया है। जल्द ही कंपनी को वर्क ऑर्डर जारी किया जाएगा।
केंद्र सरकार मनरेगा मजदूरों को जल्द करेगी बकाये पैसे का भुगतान। राज्य के मनरेगा मजदूरों के लिए बड़ी राहत की खबर है, उन्हें बकाया मजदूरी का पैसा जल्द मिलेगा। केंद्र सरकार ने करीब 277 करोड़ रुपए रिलीज करने का आदेश जारी किया है। जल्द ही पैसा Jharkhand को मिल जाएगा। इसके बाद मजदूरों का भुगतान को शुरू किया जाएगा। करीब तीन महीने से मजदूरों को बकाया भुगतान नहीं हुआ था। योजनाओं में काम करने भी मजदूर पैसा मिलने की आस में बैठे हुए थे। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने सारे वर्ग के मजदूरों के लिए पैसा रिलीज करने का आदेश जारी किया है। नाबालिग से दुष्कर्म मामले में दो समुदाय के बीच बढ़ा विवाद। गुमला जिला अंतर्गत सिसई प्रखंड के पुसो थाना स्थित लरंगो टंगरा टोली गांव में नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म के बाद शनिवार की रात गांव में दो समुदाय में तनाव उत्पन्न हो गया था। रविवार की सुबह पुलिस के सीनियर अधिकारियों ने गांव में दोनों समुदाय के लोगों के साथ बैठक कर मामला को शांत कराया। वहीं नाबालिग से दुष्कर्म के आरोपी निजाम अंसारी को पुसो पुलिस ने रविवार को जेल भी भेज दिया है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने सरकार पर कसा तंज। Jharkhand बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश लातेहार पहुंचे। इस दौरान Hemant सरकार पर जमकर निशाना साधा। साथ ही राज्य सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि राज्य में परिवारवाद की सरकार चल रही है, इससे जनता का भला होने वाला नहीं है। लातेहार शहर के रेलवे स्टेशन रोड स्थित पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर भवन में भाजपा कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करते हुए सांसद श्री प्रकाश ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है। उन्होंने नीलांबर पीताम्बर व राजा मेदिनी राय के धरती को नमन करते हुए कहा कि लातेहार जिला वीरों की भूमि है। उन्होंने कोरोना काल की चर्चा करते हुए कहा कि जब अन्य दलों के लोग क्वारंटाइन थे तब भाजपा कार्यकर्ता घर घर जाकर लोगों की सेवा कर रहे थे। उन्होंने कार्यकर्ताओं को केंद्र सरकार की उपलब्धियों को जन जन तक पहुंचाने का आह्वान किया। इंदौर की तर्ज पर जमशेदपुर में भी लगाया जाएगा 50 टन का बायो सीएनजी प्लांट। मध्य प्रदेश के इंदौर की तर्ज पर जमशेदपुर शहर में भी बायो सीएनजी प्लांट लगाने की तैयारी चल रही है। पहले चरण में 50 टन प्रतिदिन गीला कचरा आधारित प्लांट लगाया जाएगा। दूसरे चरण में इसकी क्षमता बढ़ाकर 100 टन हर दिन की जाएगी। एशिया के सबसे बड़े बायो सीएनजी प्लांट के उद्घाटन समारोह में डीसी सूरज कुमार और जेएनसी के विशेषज्ञ पदाधिकारी कृष्ण कुमार शामिल हुए थे। बता दें कि शनिवार को पीएम नरेंद्र मोदी ने इंदौर में निर्मित बायो सीएनजी प्लांट के ऑनलाइन उद्घाटन किए थे। Jharkhand में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना में डीसी ने पकड़ी गड़बड़ी। गुमला समेकित जनजातीय विकास अभिकरण कार्यालय के तत्वाधान में मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना अंतर्गत सदर प्रखंड के अनुसूचित जनजाति लाभुकों के बीच आयोजित बकरा बकरी एवं बतख चूजा वितरण कार्यक्रम में उपायुक्त ने बकरा बकरी का वितरण करने से इनकार कर दिया है। मंच के माध्यम से उपायुक्त ने सांकेतिक रूप से कुछ लाभुकों के बीच केवल बतख चूजा का वितरण किया।
बकरा बकरी सप्लायर के खिलाफ केस करने का आदेश दिया और सप्लायर के एनजीओ को ब्लॉक लिस्टेड करने को कहा है। Jharkhand में कोरोना के बयासी नए केस मिले हैं, जबकि एक सौ तिहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या सात सौ उनचास है। भारत में दस हज़ार पाँच सौ चौंतीस नए केस मिले हैं, जबकि बाईस हज़ार नौ सौ पचास मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख आठ हज़ार छः सौ छत्तीस है। लोहरदगा में नक्सलियों के विरुद्ध अभियान में बड़ी सफलता। नक्सल प्रभावित क्षेत्र बुलबुल के जंगलों में लगातार दस दिनों से चल रहे सर्च ऑपरेशन के बाद पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस के हाथों पकड़े गए दस लाख के इनामी नक्सली बलराम उरांव, दशरथ खेरवार, शैलेंद्र उरांव, शैलेंद्र व महिला नक्सली के पकड़े जाने की सूचना है। साथ ही नक्सलियों के उपयोग के हथियार समेत अन्य सामग्री भी पुलिस ने बरामद की है। कोडरमा जिले के पचहत्तर रोजगार सेवकों का सामूहिक इस्तीफा। Jharkhand के कोडरमा जिले के पचहत्तर रोजगार सेवकों ने जिला प्रशासन पर एक तरफा कार्रवाई का आरोप लगाते हुए सामूहिक इस्तीफा दे दिया है। इससे संबंधित आवेदन डीडीसी को सौंपा गया। डीडीसी को दिए आवेदन में रोजगार सेवकों ने कहा है कि मनरेगा कर्मी बहुत ही कम मानदेय में मनरेगा के साथ साथ जनगणना, निर्वाचन, राशन कार्ड, आवास, कोविड नाइन्टीन महामारी समेत अन्य कार्यों को पिछले चौदह वर्षों से निष्ठापूर्वक करते आ रहे हैं। इसके कारण जिला को केंद्र और राज्य सरकार द्वारा कई बार सम्मानित किया गया, लेकिन कई माह से सामाजिक अंकेक्षण, समवर्ती सामाजिक अंकेक्षण, जिला या प्रखंड द्वारा कार्य का दबाव एवं अन्य कारणों से रोजगार सेवकों पर सेवा मुक्त प्राथमिकी दर्ज, दंड शुल्क आदि की कार्रवाई की जा रही है। इससे सभी मनरेगा कर्मियों में रोष है। Jharkhand में एक जुलाई से पूरी तरह से प्रतिबंधित होगा सिंगल यूज प्लास्टिक। पर्यावरण को सर्वाधिक नुकसान पहुंचा रहे सिंगल यूज प्लास्टिक Jharkhand में एक जुलाई से पूरी तरह से प्रतिबंधित किया जाएगा। सिंगल यूज प्लास्टिक के साथ ही थर्मोकोल के इस्तेमाल पर भी पाबंदी लगाई जाएगी। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के इस निर्देश पर अमल करते हुए Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने इस बाबत नोटिस जारी करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इसकी पुष्टि प्रदूषण बोर्ड के सदस्य सचिव वाई के दास ने की है। सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर स्पष्ट गाइडलाइन जारी की गई है, जिसमें इसके उत्पादन, भंडारण, वितरण और इस्तेमाल पर पूरी तरह से पाबंदी लगाई गई है। भोजपुरी मगही को हटाने और उर्दू को रखने पर विहिप ने उठाए सवाल। Jharkhand सरकार द्वारा धनबाद एवं बोकारो जिले में क्षेत्रीय भाषा की सूची से मगही और भोजपुरी को हटाने एवं सभी जिलों में उर्दू भाषा को रखने का विश्व हिंदू परिषद ने विरोध किया है। विहिप के राष्ट्रीय प्रवक्ता विनोद बंसल ने ट्वीट कर कहा है कि भाई अब पूरे Jharkhand में नौकरी करने के लिए मगही, भोजपुरी नहीं उर्दू पढ़िए। जनजातियों के हितों को ध्यान में रखते हुए बने Jharkhand राज्य के सभी जिलों में राज्य सरकार के अनुसार जनजातीय भाषा बोलने वाले लोग नहीं हैं, लेकिन उर्दू पढ़ने वाले लोग हैं। यह Jharkhand सरकार की जिहादी मानसिकता को दर्शाती है। उन्होंने कहा है कि आप चाहे हिंदी या किसी जनजातीय भाषा के जानकार क्यों न हो, नौकरी चाहिए तो उर्दू में आइए।
रुपेश हत्याकांड मामला, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो रविवार को हजारीबाग जिला अंतर्गत बरही पहुंचे। यहां उन्होंने रुपेश कुमार पांडे मौत मामले को लेकर डीसी, एसपी समेत अन्य अधिकारियों के साथ बैठक की। वहीं कई लोगों से विस्तार से पूछताछ भी की। इसके बाद श्री कानूनगो ने कहा कि पूछताछ के आधार पर इसकी रिपोर्ट केंद्र और राज्य सरकार को जल्द सौंपी जाएगी। लालू यादव को आज दोपहर 12 बजे सुनाई जाएगी सजा। डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में दोषी ठहराए गए बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव को आज सीबीआई की विशेष अदालत सजा सुनाएगी। दोपहर 12 बजे सजा की घोषणा होने की उम्मीद है। लालू यादव के अलावा चारा घोटाले के इस बड़े मामले में सैंतीस अन्य दोषियों को भी सजा सुनाई जाएगी। Jharkhand में 25 लाख सदस्य बनाएगा राजद। राजद के नवनियुक्त प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष सह पूर्व विधायक संजय सिंह यादव ने कहा है कि पार्टी के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने दबे कुचले के लिए आवाज बनने का काम किया, लेकिन उन्हें एक षड्यंत्र के तहत फंसाने का काम किया गया। इसका नतीजा ही है कि वे जेल में हैं। रविवार को डिबडीह स्थित पार्टी कार्यालय में पार्टी की अध्यक्षता करते हुए उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी की मजबूती के लिए उनकी नीति और सिद्धांत को Jharkhand में जन जन तक पहुंचाना है। बैठक में Jharkhand में 25 लाख सदस्य बनाने के लिए एक्शन प्लान तैयार किया गया। कोरोना से मरने वालों में 45 प्रतिशत लोगों ने नहीं लिया था टीका। राज्य में कोरोना की तीसरी लहर लगभग समाप्ति की ओर है। हर दिन मिलने वाले मरीजों की संख्या 100 से नीचे आ गई है। इसी बीच स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार राज्य में कोरोना की तीसरी लहर में कुल एक सौ तिहत्तर संक्रमितों की मौत हुई है। विभाग द्वारा सभी मौतों का विश्लेषण किया जा रहा है। अब तक किए जा चुके एक सौ उनचास मौतों के विश्लेषण से पता चला है कि कोरोना से मरने वालों में 45 प्रतिशत लोग ऐसे थे जिन्होंने कोरोना से बचाव का टीका नहीं लिया था। वाहन चालक 12 मार्च से पहले जरूर करवा ले एक काम। राज्य के वाहन चालकों को जल्द से जल्द अपने लाइसेंस को ऑनलाइन दर्ज करवाना होगा। इसके लिए आखिरी मौका केवल 12 मार्च तक का है। राज्य के पुराने ड्राइविंग लाइसेंस धारकों को लाइसेंस ऑनलाइन कराने का अंतिम मौका दिया गया है। ऐसे लोगों से 12 मार्च को शाम 4 बजे तक जिला परिवहन कार्यालय में मूल लाइसेंस के साथ ऑनलाइन एंट्री कराने को कहा गया है। इस संबंध में जिला परिवहन पदाधिकारी प्रवीण प्रकाश ने आदेश भी जारी किया है। मालूम हो कि परिवहन विभाग ने Jharkhand सहित देश के सभी जिलों को कहा है कि हस्तलिखित डीएल को जल्द से जल्द ऑनलाइन करें। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.